श्री शिवाय नमस कुल नमस और एक विशुस्वास के साथ आप लोगों से कहना चाहूंगा जितने लोग आस्था पर कथा सुन रहे हो जितने फेस्बूक यूटूब पर सुन रहे हो जितने लोग माले गाओं की ये पवित्र भूमी पर वेट कर कथा सुन रहे हो दिल से कहूं आप लोगों से, आप स्विकार करियेगा, दुख की घड़ी में कोई आए चाहे ना आए, अगर आपने दिल से करजा हो गया, समस्या विकट हो गई, तकलीब बढ़ गई, दुख बढ़ गया, आप संकर भगवान के मंदिर में जाकर ये जरूरी नहीं है कि आप सी हो राएं, या कहीं जाएं, आप तो आपके घर के पास में जो शिव मंदिर हो, उस मंदिर में एक लोटा जल चड़ाना चालू कर दो, और दीरे दीरे दुख काटना प्रारम कर देगा, काटेगा दुख, बस जल चड़ाने का एक नियम है शिवजी का, शंकर भगवान को जो जल चड़ाया जाता है, दुख काटने के लिए, तकलिफ काटने के लिए, कष्ट मिटाने के लिए, तो एक नियम है, शंकर भगवान का जल चड़ाने का जो नियम है, जिसे ये गोल जलाधारी है, यहां से पानी गिरता है, ये शिवलिंग है, ये दो जो भगवान का प सी लाइन होती है जहां शुक सुन्दरी है उपर से जो बूंद बूंद पानी गिर रहा है वो शंकर भगवान की पाच लड़कियां है जया विशहरा सामलिबारी दवतली और देव जहां गोल भाग है जहां शिवलिंग रखा हुआ है ये माता पारवती जी का हस्त कमल है जिस परेशानी होती है तो हम जल चड़ाते हैं तो उस जल को चड़ाने का नियाम है पहले गणेजी का स्थान कारतिके का स्थान अशुक सुन्दरी की जगा फिर माता पारवती की पीठी का उसके बाद जला धारी को इस्मर्ण करकर जल धीरे धीरे शंकर भगवान पर छोड़ा कामना कहने की जरूबत, इक बाद आप कामना करो और उसके बाद जल चड़ाना प्रारम करो और उसको कहना जरूर तेरे दरवार से कोई खाली नहीं गया मेरे शंभू मैं नहीं जानती में तो इतना जानती हूँ कि कंकर शंकर है और तु सुनता जरूर है ब्रह्मा ब्रह्मो लोक में है भगवान विश्णु वेकुंत लोक में है पर मृत्यू लोक में मेरा देव अदीदेव महादेव है मेरी सुनेगा जरूर और बाबा से बिनाय करकर आप आई है जल चड़ाने का नियम अगर दुख है तकलीफ है कष्ट है तो यह से चड़ा गो और अगर मन कर रहा है दारेक्ट शिव जी पर चड़ाना हो तो तुमारी मर जी शिव तत्व किसको कहते हैं संकर का गुणगान शिव का इस्मरण भगवान संकर का मंतर जआंप किसको कहते हैं यह वही समझसकता है जिसके भीतर शिव समाया होगा और एक विश्वास के साथ आप लोगों से कहना चाहूंगा जितने लोग आस्था पर कथा सुन रहे हो जितने फेस्बूक यूटूब पर सुन रहे हो जितने लोग माले गाओं की ये पवित्र भूमी पर बेट कर कथा सुन रहे हो आप दिल से उसकी कथा सुनना इस वानी का इस व्यास्पीट का एक शब्द हो सकता है हास्पीटिल में पढ़ा हुआ कोई व्यक्ति करजे में डूबा हुआ कोई व्यक्ति गलत वैसन में पढ़ा हुआ कोई व्यक्ति को आप के द्वारा निकली हुई वानी से भी बाहर निकाल सकता है जैसे उस मा को कहा किसी ने सियोर वाला महराज करता है एक बार चले तो जा संसरजी के मंदिर उसने पत्र भी लिखा जब वो सियोर वाला महराज करता है चला चला करता है एक लोटा जल सारी समस्या आता हल तो जा साथ साल में उस बच्चे की वानी बापी सा सकती है जो पाणी नहीं थी जब वो बाणी मेरा महादेव दे सकता है वो देखो उस मा के चहरे की खुशी उस मा के चहरे की रोनकता जिसका बेटा साथ साल बार बोला हो उसका आनंद देखिए कि कितना होगा कितना अनंद होगा एक बात और अच्छे से समझ लीजिए जो बच्चे चेचड़े होते हैं चाए घर में बेटे हो बहुए हो स्कास हो ससुर हो परिवान में चोटे चोटे बच्चे हो चेचड़ प्रवत्ति करते हो या चेचड़ा सभाव हो जड़ा जड़ा सी बात में कुरोद आ जाता हो बोलने का भान नहीं रहे पाता हो शब्दों के बान चलते हो तो महराज परदोश के दिन परदोश काल में बेलपत्री के पेड़ के नीचे एक जो पत्ता आपके पास में हो पान का मिल जाए तो पान का पीपल का मिल जाए तो पीपल का बेलपत्र का मिल जाए तो बेलपत्र का उस पत्ते पर मातल थोड़ा सा शहर और साथ दाने चाव रखकर घीका दिया लगा दो महाराच और थोड़ा सा जल हाथ के अंजिली में लेकर भगवान देवदी देव महादेव का स्मर्ण करकर कि इस बैल पत्री के व्रक्षि के नीचे माता लक्ष्मी पार्वती सरस्वती विराजमान है इसी बैल पत्री के पेड़ के नीचे मेरे देवदी देव महादेव का बारा जोति लिंग का स्वरूप प्रगठी उनका इसमर्ण करकर जल चड़ा दीजिये और उसका इसमर्ण कर लो जो चिड़चिड प्रवत्ती करता है को रोध करता है इसको बोलने का भान नहीं होता हो सम्मान नहीं देता हो आप शब्द कैफि दो तीन प्रदोश करकर देखिए बाबा कर पाकर तीन जगहां पर अगर कोई बिमारी ऐसी हो गए कि वो समाप्त नहीं हो रही बड़ी तकलिफ मलब एक बार दवाई अगर चालू हो गई तो दवाई बंदी नहीं हो रही है तो उसके लिए आपको तीन जगहां पर जल दो तो अटिन जगो क्यों पेड़ के नीचे क्या करना है जल का पात्र लेना है उसमें दो दाने चावल के डालना adviser ने आफ। पत्री के पेड़ के नीचे जाओ, वहां जल चड़ाओ, फिर जाईए पीपल के ब्रक्षे के नीचे, वहां जल चड़ाइए, आकरी में या तो शमी के नीचे या फिर आउले के नीचे, इन दोनों में से कोई एक ब्रक्ष जिसके नीचे, पर एक हपते अगर आउले में चड आया है तो शमी में चड़ाना है ये बदल के मां चड़ाना कि आज मैं शमी में चड़ा देती हूं कलाओने में चड़ा दूंगे ऐसा ने शंकर भगवान पे चड़ा हुआ जल जो बहकर जाता है उसको तीन जगा पर जरूर लगाना चाहिए ध्यान से सुनिएगा नव ग्रह जो शरीत राहू के तूं मंगल बुद्शनी परिसान करते हैं उसकी समाप्ती के लिए शिव पर चड़ा हुआ जल नेनों पर कंठ पर मस्थिश्क पर तीन जगहा पर जिसके प्रती दिन शिव पर चड़ा हुआ जल लगता है उसको कभी नवगरा परिशान नहीं कर सकते है